नमस्कार, मी अभिजित कांबळे, बीबीसी मराठीमध्ये आपले स्वागत आहे. देशाच्या राजकारणात सगळ्यात महत्त्वाचं राज्य समजलं जातं उत्तर प्रदेश आणि या उत्तर प्रदेशामध्ये दलित राजकारणाचं एक वेगळं स्थान आहे. याच पार्श्वभूमीवर आज आपण उत्तर प्रदेशातील दलित नेते आणि भीम आर्मीचे प्रमुख चंद्रशेखर आझाद यांच्याशी चर्चा करणार आहोत. चंद्रशेखर जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका बीबीसी न्यूज़ में.
धन्यवाद, जय भीम।
आ, एक तो पिछले कुछ दिनों से तो यूपी चर्चा में आ ही रहा है सपा बसपा गठबंधन को लेके, और जो चर्चा फिर से अब आई है वो आई है प्रियंका गांधी को मैदान में उतारने के बाद।
जी। जी जी जी।
तो कांग्रेस की जो ये रणनीति है प्रियंका जी को मैदान में उतारने की, उसको लेके आप क्या सोचते हैं?
जी। हम्म। अब ये तो बेहतर कांग्रेस ही बता सकती है भाई। अगर उन्होंने प्रियंका जी को राजनीति में उतारा तो अपना फ़ायदा नुकसान सोच के उतारा होगा, और प्रियंका जी जो भी काम करेंगी वो कांग्रेस के लिए फ़ायदेमंद होगा। अच्छा है जो कुछ भी होगा, ये तो देखने को मिलेगा कल, कल देखने को मिलेगा कि जो पेड़ आज लगाया वो फल देता है या सूख जाता है।
अच्छा है। अच्छा, ये चर्चा है कि सपा बसपा का जो गठबंधन हुआ था उसमें उन्होंने कांग्रेस को साथ में नहीं लिया था, तो क्या प्रियंका को मैदान में उतारने के बाद सपा बसपा गठबंधन जो है उनका और कांग्रेस का जो वोट है वो अलग-अलग आने से बीजेपी को फ़ायदा होगा, आपको लगता है?
जी। जी। देखिए, दो चीज़ें। पहली बात, सपा बसपा गठबंधन ने कांग्रेस को नहीं लिया है, कांग्रेस ने सपा बसपा गठबंधन के साथ बातचीत नहीं की। ये तो वो लोग बता सकते हैं बेहतर।
अच्छा,
मैं चाहता था कि इस गठबंधन का एक बड़ा स्वरूप बनाया जाए, क्योंकि मेरे आज भी याद है कि जब बाबा साहब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं थे और वो संविधान सभा के लिए ट्राई कर रहे थे, तो कुछ लोगों ने जो इस देश में ब्राह्मणवादी व्यवस्था के कुछ नेता थे, उन्होंने बाबा साहब को रोकने का प्रयास किया और एक नारा भी दिया कि बाबा साहब हम दरवाजे नहीं खिड़कियां भी बंद कर देंगे, आपको संविधान सभा में आने नहीं देंगे। तो मैं प्रखर विरोधी भाजपा चंद्रशेखर आज़ाद ये चाहता था कि एक बड़ा ऐसा गठबंधन बने जिससे भाजपा किसी भी एक भी खिड़की से संसद में एंट्री ना कर पाए।
तो आपने कुछ दिनों पहले कहा था कि इस चुनाव के बाद हमारी सरकार आएगी, वो कौन सी सरकार, किसकी सरकार होगी?
जी। जी। देखिए, मुझे पूरा भरोसा है कि देश के बड़े जो पूरे देश में जो बहुजन नेता हैं वो उनकी जो पार्टी है वो लोग जीत के आएंगे और एक मजबूर सरकार बनेगी। तो मजबूर सरकार बनेगी तो उसमें क्या होगा कि काम कोई एक व्यक्ति तानाशाह नहीं हो सकता है। तो मुझे पूरा भरोसा था कि ये यूपी से, बिहार से, राजस्थान से, मध्य प्रदेश से तो जो बहुजन नेता जीत के आएंगे अपनी पार्टियों से, जो गुलाम नहीं होंगे, तो वो लोग जाके संसद में जो है सरकार बनाएंगे।
आप जब जेल से बाहर आए उस वक्त इस तरीके की एक चर्चा हो रही थी कि मायावती जी को कमज़ोर बनाने के लिए आपको जेल से छोड़ा गया है, तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
जी। हो सकता है ये उनकी राजनीति का हिस्सा रहा, उनको लगता हो कि चंद्रशेखर ऐसा करेंगे, लेकिन चंद्रशेखर तो बाबा साहब और साहब कांशीराम के सिद्धांतों के साथ ब-, के साथ खड़े हुए हैं।
तो कोई भी ऐसा काम नहीं करेंगे जिससे बहुजन मूवमेंट को नुकसान हो जाए। तो इसलिए अब उन्हें जब मैंने गठबंधन के समर्थन का ऐलान किया तो मुझे बहुत लंबी जानकारियाँ मिल रही है लगातार, जिस तरह से मीडिया के कुछ चैनल हमें दिखा रहे हैं, इस तरह से फिर नक्सली की तरह रिप्रेजेंट करें, तो मुझे लगता है हो सकता है सरकार अब प्लानिंग करे कि दोबारा चंद्रशेखर जिस काम के लिए हम सोच रहे थे हमारा काम करे वो तो किया नहीं, अब इसको दोबारा बंद कर दे। तो आने वाले दिनों में हो सकता है आपको देखने को मिले कोई झूठा मुकदमा करके मेरे साथ और फिर से मेरे ऊपर कोई एनएसए जैसी कार्रवाई करके पुलिस मुझे बंद कर सकती है, मुझे ऐसा लग रहा है।
तो इन सब चीज़ों में कई मायावती जी के साथ कोई चर्चा हो रही है?
नहीं, अभी कोई चर्चा मेरा उद्देश्य किसी से बात करके जो है अपने लिए कोई एजेंडा तैयार करना नहीं। मेरा उद्देश्य है पूरे देश में बहुजन समाज के लोगों को जागरूक करना, उनको एकजुट करना, इस टुकड़ों में बिखरे समझा समाज को एकजुट करके एक बड़ी ताकत का निर्माण करना। बाबा साहब ने 1932 में कहा कि जाओ अपनी घर की दीवारों पे लिख दो तुम इस देश के शासक हो। और उसके बाद लंबे समय तक ये नहीं हो पाया, लेकिन फिर साहब काशीराम ने एक नारा दिया कि मुझे, मैं अपने बहुजन समाज को हुक्मरान बना, शासक बनाना चाहता हूँ। तो कुछ खामियां रही है अब कि हम शासक नहीं बन पाए। तो मेरा प्रयास है कि अब इस जो खामियां रही है उसको बहुत मजबूती से चेक करके वो खामियां दूर करके फिर से बहुजन समाज को शासक बनाने की लड़ाई लड़ी जाए।
तो क्या आने वाले लोकसभा चुनाव में आप खुद चुनाव लड़ेंगे?
नहीं, मैंने बताया कि भीम आर्मी एक बड़ा परिवार है, तो कोई भी मूवमेंट हो, कोई भी संगठन हो, कोई भी पार्टी हो, सब किसी एक व्यक्ति के द्वारा तैयार नहीं की जाती। बहुत सारे लोगों के का समर्पण, बहुत सारे लोगों का त्याग, बहुत सारे लोगों का संघर्ष उसमें होता है, तब जाके एक चेहरे का निर्माण होता है, एक नेता का निर्माण होता है। तो भीम आर्मी की जो कोर कमेटी है उनके द्वारा लिया गया निर्णय बहुजन समाज के पक्ष में जो वो निर्णय लेंगे उसका मैं स्वागत करूंगा। अदरवाइज भीम आर्मी की कोर कमेटी ने ये तो तय कर दिया था कि अभी इस बार हम भीम आर्मी चुनाव में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे।
अच्छा, अगर आप खुद नहीं लड़ रहे हैं, भीम आर्मी चुनाव में शामिल नहीं हो रही है, तो किस पार्टी के सपोर्ट में जाने का आपका विचार है या अभी तक?
जी। देखिए, अभी उस पर हम एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस बहुत जल्द करने वाले हैं और हम उसमें अपने इश्यूज भी रखेंगे, किन मुद्दों पे हम लोग समर्थन करेंगे और क्या क्या हमारी प्रायोरिटी है। तो मैं बहुजन हिताय बहुजन सुखाय की बात, सर्वजन से मेरा कोई लेना देना नहीं है। तो जो बहुजन की बात करेगा वो दिल्ली पर राज करेगा, साहब काशीराम का नारा था। तो अपने जो हमारी जो आइडियोलॉजी है साहब काशीराम की, उससे जो मेल खाती हुई चीज़ें उनको हम अभी मीडिया में लेके आएंगे। एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी भी हमारी टीम, उस पर आम सहमति लोगों की भी मेरे हिसाब से है बहुजन समाज की। तो हमारे नेताओं के बीच में लेके जाने के नेता ये ना समझे कि जनता उनके बाप की बपोती है। जनता जो है, जनता के द्वारा लोकतंत्र में चुनाव होता है। जनता अच्छे लोगों को चुन के भेजे और वो जाके गुल, गुलामों की तरह ना वहाँ बैठे, जाके हमारे हक अधिकारों के लिए बात करे, ये बहुत जरूरी है।
अच्छा, आपने बहुजन और सर्वजन की बात की, जो बसपा पहले बहुजनवाद की बात करती थी, बाद में सर्वजन की बात करनी है।
हम्म, हम्म,
तो मायावती जी का आपने हमेशा से कहा है कि आप उनको नेता मानते हैं, लेकिन क्या उनके बारे में या उनकी राजनीति के बारे में कोई एक तो आपकी कोई कंप्लेंट या कोई चीज़ खामी लगती है आपको?
जी जी। देखिए, मैं उन्हें नेता इसलिए मानता हूं क्योंकि वो साहब काशीराम के मूवमेंट का नेतृत्व कर रही हैं और खामियां तो यही है कि मैं सर्वजन के खिलाफ हूँ, मैं बहुजन हिताय बहुजन सुखाय की बात करता हूँ और वो लोग सर्वजन सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय की बात कर रहे हैं। तो खामी तो सबसे बड़ी यही है। जब से 2007 से सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय तब से हम लोग डाउन में जा रहे हैं।
अच्छा,
तो सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय से हमारा काम नहीं चलेगा। सर्वजनों के लिए तो खुद की भी तीन तीन चार चार राष्ट्रीय पार्टियां होती जा रही। देखिए, भाजपा उनकी खुद की है, कांग्रेस उनकी खुद की है, आम आदमी पार्टी भी अभी जो बड़ा अच्छा स्कोप बना रही है, वो भी उनका नेतृत्व वही लोग कर रहे हैं, कम्युनिस्ट जो पार्टियां सब उनका वो नेतृत्व भी वही कर रहे हैं। तो ऐसे में एक पार्टी थी जो जिसमें बहुजन समाज के लोग नेतृत्व कर रहे थे, अपने अधिकारों के लिए, अपने संघर्षों के लिए, अपने मुद्दों के लिए लड़ाई लड़ रहे थे, अब वो सब चीज़ें बंद कर दी गई हैं। तो इसलिए कहीं ना कहीं इसलिए ये डिस्प्यूट हुआ, इसलिए हमारे आंकड़े जो हैं वो चाहे संसद में या विधानसभा में वो इसलिए कम होते जा रहे हैं कि हमने जो सही उद्देश्य था वो वो छोड़ दिया है, जिस उद्देश्य के लिए हम लोग लड़ रहे थे।
ठीक है। अब थोड़ा महाराष्ट्र की तरफ रुख करते हैं।
जी
पिछले महीने में आप महाराष्ट्र में थे, कई जगह जाके आपने सभाएं की हैं, कोरेगांव भीमा भी जाके आए हैं।
जी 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 जी
अब महाराष्ट्र की राजनीति का अगर हम देख रहे हैं तो Prakash Ambedkar आगे आए हैं पिछले कुछ महीनों में और उन्होंने अलायंस की है एमआईएम के साथ।
जी जी जी।
तो इस अलायंस को आप किस तरीके से देखते हैं, महाराष्ट्र में इसका क्या असर होगा आपको लगता है?
देखिए, मैंने बताया ना, राजनीतिक अलायंस जो हैं क्या तो वैचारिक होते हैं या फिर अवसर के हिसाब से, मजबूरी में होते हैं, ज़रूरत के हिसाब से होते हैं। तो मेरी अभी उन दोनों में से किसी नेता से बात नहीं हुई है कि उनकी वो किस लक्ष्य पे काम कर रहे हैं, उनका लक्ष्य क्या है, क्योंकि वहाँ एक और अलायंस भी शायद बन रहा है। तो मैं चाहता था कि एक अलायंस मजबूत भाजपा के खिलाफ बने जिससे कि भाजपा को रोका जाए।
अच्छा,
तो ऐसे में मैं तो पूरे देश से जो जो सेकुलर लोग हैं, जो अम्बेडकरवादी विचारधारा के लोग, जो संविधान समर्थक लोग हैं, उनसे भी आज आज भी अपील करूंगा, लोगों से भी अपील करूंगा कि वो भी मजबूर कर दे सभी नेताओं को कि वो एक प्लेटफार्म पे आके इस बार 2019 में तो संविधान की सुरक्षा के लिए भाजपा को रोकने की लड़ाई लड़ाई।
अच्छा, और अगला सवाल महाराष्ट्र के ही बारे में है। तो महाराष्ट्र की जो दलित राजनीति है और मूवमेंट है, आपका जो हाल है उसको उसको आप किस तरीके से देखते हैं?
हम्म, देखिए, मैं एक बात महाराष्ट्र के बारे में कहना चाहूँगा, कुछ तो खामियां रही हैं, सब लोग वही हैं, मैं तो पहली बार गया। सत्तर साल में भी आज तक वहाँ बाबा साहब के वंशज और बाबा साहब के आइडियोलॉजी के लोग शासन में नहीं आ पाए, सत्ता काबिज नहीं हो पाए, तो बिल्कुल यानी कि कुछ तो खामी रह रही है। इतना मजबूत समाज, इतना मजबूत वर्ग, इतनी बढ़िया, इतनी अच्छी आइडियोलॉजी, इतने महापुरुष ज्योतिबा फूले साहब, एक बड़ा समाज, बाबा साहब खुद में, साहू जी महाराज, छत्रपति शिवाजी महाराज, माँ जीजाबाई, इतने इतनी आइडियोलॉजी का मिश्रण, इतने लोग, और फिर भी सत्ता पे काबिज नहीं हो पा रहे, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं खामी रह रही है। तो जो खामियां हैं उनको जान के, क्योंकि मेरा हमारे यहाँ यूपी में कहावत है, चोर को मत मारो, चोर की माँ को मार दो। तो जो खामी है, जो बेसिक कारण है, उस कारण को खत्म किया जाएगा, तब जाके शायद मेरे हिसाब से वहाँ शासन का, शासक वर्ग का निर्माण हो सकता है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद बीबीसी से बात करने के लिए।
जय भीम।